Good morning friends, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग prime coat के बारे में डिस्कस करेंगे और उसके स्प्रे रेट को कैलकुलेट करेंगे, उसके एक एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक को देखेंगे। ओके फ्रेंड्स, अभी मेरा रोड का काम चल रहा है, रोड प्रोजेक्ट वर्क चल रहा है पीडब्ल्यूडी का। सो, अभी हम लोग बीसी बीएम का काम कर रहे हैं, बिटुमिनस मैकडम, उसके बाद से बिटुमिनस कंक्रीट बीसी का वर्क होगा। ओके, सो इसमें जो prime coat हम लोग डब्ल्यूएम के ऊपर स्प्रे कर रहे हैं उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, उसके एक एक क्वांटिटी को डिटेल में देखेंगे। ओके फ्रेंड्स, सो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं so please like share and subscribe to my channel. Friends, prime coat और primecoat is a coating applied directly directly to a prepared base course, preparing it for laying and asphalt mixture on it. Suppose आपने डब्ल्यू एम वर्क कर दिया, डब्ल्यू एम एम वर्क कर दिया आपने, डब्ल्यू एम वर्क कर दिया और उसको रोलिंग वगैरह कर दिया। उसके बाद से जब उस वो बेड ड्राई हो गया तो आपको जब पिचिंग करनी उसके जस्ट एक दिन पहले, आपको जस्ट एक दिन पहले उस पर क्या करना है, देखो next point, primecoat apply at at minimum twenty four hour before asphalt is placed. यानी कि बी एम या डी बी एम करने से पहले आपको एक दिन पहले ट्वेंटी फोर आवर पहले आपको prime coat अप्लाई करना होगा। ये इसकी इंपॉर्टेंट फंक्शन है prime coat की। करता क्या है, उसको ट्वेंटी फोर आवर पहले अप्लाई करना होगा। Bonds loose material particles the base surface, जो उसके लूज मटेरियल्स होते हैं, सफाई वगैरह हमने कर ली, बी एम करना है तो सफाई वगैरह कर ली, उसके बाद हम prime coat, जो लूज मटेरियल उसको उसको ये बॉन्ड, जो लूज मटेरियल उसको बाइंड कर देता है। ओके, हार्ड हार्डेंस और toughen the base surface, base surface को हार्डन और टफेंस करता है। Provide adhesion between the base and asphalt mixture, यानी जो डब्ल्यू एम लेयर है और जो एस्फेल्ट लेयर है उन दोनों के बीच में क्या है, एडहेशन मेंबर का काम करता है। Water proof of the surface base, water proof surface base का सपोज कैपिलरी एक्शन मूव होता है, सपोज अगर नीचे का पानी कैपिलर होकर के टॉप पे जाता है तो उसको ये ब्लॉक करता है। ये आपकी जो है prime coat की इंपॉर्टेंट फंक्शन है। ओके, हमने एक एक पॉइंट देख लिया, पांच पॉइंट इसके पहले तो ट्वेंटी फोर आवर पहले अप्लाई करेंगे, फिर उसके बाद ये क्या करता है, जो लूज मटेरियल्स होते हैं उनके बाउंड बाइंड बनाता है, हार्डन करता है सरफेस को, एडेशन प्रोवाइड करता है डब्ल्यू एम और मतलब बेस कोर्स और एस्फाल्ट के मिक्सचर के बीच, और वाटर प्रूफ का वर्क करता है। अगर वाटर कैपिलरी एक्शन हो उसका, वाटर ऊपर की तरफ आए तो उसको ब्लॉक करता है। ओके, ये हमने देख लिया। अच्छा, अब देखेंगे टाइप्स prime coat के। Prime coat दो टाइप्स के होते हैं, M C seventy, M C two fifty. इसके रिक्वायर्ड और टेस्ट देखते हैं। इसमें जो वाटर परसेंट की रिक्वायरमेंट होगी वो जीरो पॉइंट टू परसेंट होगी maximum, flash point minimum thirty eight degree Celsius और, और एम सी टू फिफ्टी में sixty six degree Celsius. Okay, similarly penetration at five, five second जो होगी उसमें वो जो पेनिट्रेशन फाइव सेकेंड पे होगी एट ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस में वो one twenty two one two two fifty होगी। फ्यूरल विस्कोसिटी कितनी होगी, सिक्सटी टू वन ट्वेंटी सेकेंड और one twenty five to two fifty second. Spray rate होगी वो zero point six five to one point seven five litre per metre square. तो spray rate कैसे हम कैलकुलेट करेंगे उसके बारे में हम लोग देख लेंगे। ओके, करना क्या है इसमें कि जैसे कि आप prime coat स्प्रे कर रहे हो तो आप क्या करोगे, एक ट्रे लोगे, उस ट्रे के ऊपर भी prime coat बेड पे आपने रख दिया, स्प्रेइंग करते समय ट्रे के ऊपर भी आ गया, तो उस ट्रे के ऊपर जो prime coat आया उसको हम लोग मेज़र करेंगे। आप देखो इसके एक एक स्टेप को हम लोग देखते हैं अभी। ये देखो हमने ट्रे ले लिया, ये हमने ट्रे ले लिया। ओके, फिर क्या किया हमने, वेट ऑफ एम्प्टी ट्रे जो है उसका वेट कर लिया। सपोज करो उसकी वेट हो गई फोर हंड्रेड ग्राम, एरिया ट्रे की कितनी हो गई, ये मान लो फोर्टी बाई थर्टी सेंटीमीटर है, तो उसकी हो गई zero point one two metre square. उसको हमने सेंटीमीटर को मीटर में चेंज किया, zero point one two metre square हो गया। Weight of tray plus emulsion, दोनों को अगर हमने वेट किया, इमल्सन और tray, empty tray plus emulsion tray, तो कितनी वेट हो गई, फाइव हंड्रेड फाइव ग्राम। अब इमल्सन का वेट कैलकुलेट करें तो इमल्सन का वेट कैसे निकलेगा, जो टोटल वेट है, टोटल वेट है उसको हम माइनस कर लेंगे एम्प्टी वेट से। देखो यहाँ लिखा है सी माइनस ए, सी क्या है, weight of tray plus emulsion five hundred five gram और minus weight of empty tray, हमने माइनस किया तो weight of emulsion one hundred five gram निकल गया। ओके, फिर क्या किया, इमल्सन को हमने केजी में कन्वर्ट कर लिया, तो डी को डिवाइड कर दिया केजी डिवाइड बाई थाउजेंड, ग्राम को केजी में चेंज कर थाउजेंड से हमने डिवाइड कर दिया, तो हमारा हो गया, देखो D divided by thousand, D divided by thousand, D की वैल्यू कितनी है one hundred five divided by thousand किया तो कितनी आ गई zero point one zero five K G. Okay, अब क्या spray rate हमें कैलकुलेट करना है, तो spray rate कैलकुलेट करने के क्या करें, ई जो है वेट ऑफ इमल्सन जो केजी उसको डिवाइड कर देंगे हम बी से। ओके, ये जो बी है एरिया है उससे हमने डिवाइड कर दिया, तो हमारी कितनी आ गई zero point eight seven five. It means कहने का मतलब है जीरो पॉइंट वन जीरो फाइव को अगर आप डिवाइड करोगे जीरो पॉइंट वन टू से, ओके, तो आपकी क्या है, आपकी वो ये इमल्सन स्प्रे की रेट कैलकुलेट हो जाएगी। ओके, अब क्या है, हमने देखो वैल्यू हमने पहले प्रीवियसली हमने यहाँ देखा है, यहाँ हमने सॉरी यहाँ हमने प्रीवियसली देखो वैल्यू क्या देखा है स्प्रे रेट का zero point six five to one point seven five litre per metre square. हमारी वैल्यू कितनी है, zero point eight seven five. Okay, अब ये केजी पर मीटर स्क्वायर में है, इसको हमने लीटर पर मीटर, वहाँ हमने लीटर पर मीटर स्क्वायर में देखा तो इसको हमने लीटर पर मीटर स्क्वायर में चेंज कर लेना है। तो एफ को डिवाइड कर देना one point zero four, one point zero four क्या है, ये स्पेसिफिक ग्रेविटी है इमल्सन की। यहाँ देखो हमने मेंशन किया हुआ है, यहाँ मेंशन किया वन पॉइंट जीरो फोर। ओके, तो एफ डिवाइडेड बाई एफ कितनी है, zero point eight seven five divided by करेंगे हम लोग वन पॉइंट जीरो फोर, तो कितनी वैल्यू आ रही है जीरो पॉइंट एट फोर वन। जो हमने वैल्यू डिसाइड किया था स्प्रे रेट का zero point six five to one point one point seven five, उसके बीच ये वैल्यू आ रही है। ओके, सो ये स्प्रे रेट हुआ जो हमने डिसाइड किया था। ओके फ्रेंड्स, सो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो ये पसंद आया हो, टॉपिक पसंद आया हो, समझ में आया, so please like share and subscribe to my channel. So friends, thank you and keep watching my videos.